CSE के थुरू आप pension सिवा के इंदर open कर सकते हो जिसमें pension related बहुत सारे services आप लोगों को मिल जाती है अगर आप एक CSE भेली हो तो pension सिवा के इंदर open करके आप एक काफी अच्छा मुनाफ़ा भी कमा सकते हो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि CSE pension point क्या है इसमें आप लोगों को कौन कौन सी services मिल जाएंगी आप लोगों को इसमें कैसे registration कम्पलीट करना है registration करने से पहले eligibility criteria के बारे में भी मैं आप लोगों को बता दूँगा यानि कि pension से वाकेंदर से related सारे ही जनकारी इस single वीडियो में आप लोगों को मिल जाएगी तो वीडियो को लाच तक जरूर देखिएगा चलिए आज की सकमाल की वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि CSE pension point क्या है उसके बाद हम लोग बाकी सारे topics के बारे में बात करेंगे तो आप लोगों को पता होगा कि digital सिवा portal के थुरू आप insurance जैसी बहुत सारे services में काम कर सकते हो इसी परकार से pension सिवा केंदर को भी चालू किया गया है जिसमें pension से related बहुत सारे services आप लोगों को मिलेंगी basically यह service उन लोगों को ज़्यादा देगी जो भी लोग pension के लिए eligible है या फिर जिन भी लोगों को pension मिल रहा है कौन-कौन से services मिलेंगी इसके बारे में अब हम लोग बात कर लेते हैं तो इसके लिए हम लोग सब सब पहले इस window को minimize कर लेंगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि इसके services के पूरी list हमने बना कर तयार कर ली है यहाँ पर आप लोगों को जितने भी schemes दिख रहे हैं यानि कि जितने भी योजना जैसे की विद्वा pension योजना, विकलांग pension योजना, विर्धावियस्था pension योजना, राष्टर pension योजना, अटल pension योजना, स्रम मांधन योजना, किसान मांधन योजना, राष्टर परिवा एक लाब योजना ये सारी schemes में आप लोग online application फिल कर सकते हो साथे साथ आप लोगों को जीवन परमान पत्र बनाने का भी काम मिल जाएगा आप लोगों को KYC करने का भी काम मिलेगा आप लोगों को एक और बड़ा service यहाँ पर मिलेगा e-district ID के थुरू आप लोग और भी बहुत सारे services में काम कर सकते हो जैसे कि रासन कार्ड service हो गई या फिर वोटर कार्ड की service हो गई ये सारे services में आप लोग अपने e-district ID के थुरू भी काम कर सकते हो तो बहुत अची-ची services हैं pension सिवा केंदर open करने से आप लोगों को pension सिवा केंदर open करने के लिए क्या-क्या eligibility criteria होनी चाहिए कैसे आप लोगों को registration करना होगा इसके बारे में अब हम लोग बात कर लेते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग इसे minimize कर लेंगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारे district manager के द्वारा इस message को send किया गया है, forward किया गया है इस message में एक photo भी attach किया गया है photo में eligibility criteria दी गई है लेकिन कुछ text को भी यहाँ पर type किया गया है इसे पहले में आप लोगों को पढ़के बता देता हूँ पिर यह वेली बंदू आप लोगों को सुचित किया जाता है कि अगर आप pension point के लिए interested है तो नीचे दिये गए link पर अपना details फिल करें आपके पास micro ATM होना जरूरी है जिनके पास भी micro ATM नहीं है तो वो आज ही order कर सकते है और नीचे micro ATM order करने का link भी दिया गया है तो basically इस message में बताया गया है कि CAC pension point के लिए registration चालू हो चुका है आप लोग अपना registration कर सकते हो लेकिन इसके लिए क्या-क्या eligibility criteria है उसका details भी send किया गया है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ तो eligibility criteria को देखने के लिए मैंने इस image को जूमिन कर लिया है यहाँ पर आप लोग सारा ही details को देख सकते हो इसके लिए जो योग्यता रखी गई है वो यहाँ पर दी गई है pension point के लिए VLE CAC common branding होना चाहिए यानि कि आपके CAC center में banner लगा हुआ होना चाहिए CAC center में prices के list भी आप लोगों को add करनी होंगी साथे साथ आप लोगों के पास police verification complete होना चाहिए आप लोगों का physical verification भी complete होना चाहिए दुसरा criteria रखा गया है कि DGP में कम से कम 100 transactions होने चाहिए कितना का transaction होना चाहिए मन्थली वो भी यहाँ पर दिया गया है और एक बहुत जरूरी criteria जो आप लोगों को fulfill करनी होंगी आप लोगों को DGP microadium order करना होगा या फिर अगर आप लोग DGP microadium को use नहीं कर रहे हो तो use करना होगा DGP microadium को कैसे use करते हैं, order कैसे करते हैं इसके बारे में details में मैंने एक video बनाया हुआ है उस video का link नीचे आपको description में भी मिल जाएगा और i button में भी मिल जाएगा और services के बारे में जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया वही चीज यहां पर भी लिखी गई है कि अगर आप लोग CAC pension point को open कर लेते हो तो आप लोगों को जहार सिवा की ID और pension की service भी दी जाएगी pension की service की complete list मैंने आप लोगों को बता दिया लेकिन आप लोगों को सायद पता नहीं होगा जहार सिवा ID क्या है जहार सिवा ID को ही E-district ID कहा जाता है जहारकन में बहुत सारे states में इसे अलग-अलग नाम से भी जाना जाता है अगर ये सारे ही eligibility criteria आप लोग fulfill कर लेते हो तो CAC pension point आप लोगों को मिल जाएगा और पर पंचायद दो CAC pension point open की जाएगी साथे साथ इस notice में एक link को भी add किया गया है यहाँ पर आप लोग link देख सकते हो लेकिन यह link आप लोगों के कोई भी काम नहीं आएगी link send नहीं किया गया हो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मेरे district manager के द्वारा इस परकार का link send किया गया है जहाँ पर पूरा registration form open हो चुका है और pension point का यह complete नाम है CAC digipay pension point digipay में ही cash withdrawal का एक नया option को add किया जाएगा जो कि सिर्फ pension धारियों के लिए है तो यह service काफी कमाल की होने वाली है जिसके बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया अब इस service के लिए आप लोगों को banner भी लगाना होगा अपने CAC center में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो इस परकार का banner रहने वाला है और यह banner में अपने telegram group में share कर दूँगा तो आप लोगों अगर download करना चाते हो इस banner को बहुत अच्छी quality में तो आप लोग हमारे telegram group में join कर सकते हो साथे साथ pension सिवा के अंदर open करने के बाद आप लोगों को एक परमान पत्र भी बनवाना पड़ता है अपने मुख्या के द्वारा ग्राम परधान के द्वारा जैसा कि यहां पर आप लोग देख सकते हो परमान पत्र का भी format में आप लोगों को अपने telegram group में ही send कर दूँगा तो अभी तक अगर आप लोगों ने telegram group join नहीं किया है अगर आप किसी other state से belong करते हो तो आप अपने district measure को contact कर सकते हो इस service के बारे में सारही details आप लोगों को मिल जाएगी साथे साथ अगर आप लोगों के state में इस service को live किया गया है तो आप लोगों को registration का link भी वही provide कर देंगे तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि pension सिवा के अंदर CAC के थूँ कैसे आप open कर सकते हो pension सिवा के अंदर में कौन-कौन से services मिलती है आसा करता हूँ कि यह वीडियो आप लोगों को काफी helpful लगी होगी वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल को subscribe जरूर करिएगा मैं मिलता हूँ आपसे ऐसे नहीं अगले वीडियो में तब तक के लिए टाटा एंड गुडबाए दोस्तो